हे गाइस तो first of all thank you so much for ten K subscriber and मैं ये ऑफिशियल पार्ट ही एक्सप्लेन कर रहा हूँ। अगर आपको इसका नेक्स्ट स्टोरी जानना है तो आप novel explanation को देख सकते हो। novel वीडियो ऑलरेडी अपलोड हो चुकी है। एपिसोड स्टार्ट होती है और हम देखते हैं क्रिस्टल कॉफिन ग्राउंड से बाहर आती है। लुओ फैंग भी उसे हैरानी से देख रहा था। फिर बबाता काफ़ी लंबे समय बाद अपने मास्टर को देखकर इमोशनल हो जाती है। लुओ फैंग बबाता को इस तरह रोते हुए देखकर समझ जाता है कि ये बबाता के मास्टर हैं। हालाँकि ये तो सिर्फ़ उनका डेड बॉडी है, लेकिन देखने से ये काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। फिर बबाता लुओ फैंग से कहती है, मेरे मास्टर मेटेरॉइड स्टार के लॉर्ड हैं और इनका नाम हुयानबो है और जैसा कि तुम मेटेरॉइड स्टार के मेंबर हो, इसलिए तुम इन्हें झुक कर रिस्पेक्ट करो। लुओ फैंग इस बारे में सोच ही रहा था। तभी बबाता कहती है, तुम्हारे तियांसु अटैक और उसकी secret method escaping the sky, ये सब हमारे मास्टर के ही देन है। तो क्या ये इनफ नहीं है कि तुम मेरे मास्टर को झुक कर रिस्पेक्ट कर सको? फिर लुओ फैंग अपने फ्लाइंग नैप को बाहर निकाल कर सोचता है, फ्लाइंग नैप और स्केपिंग स्काई मेथड उसे कई बार काम आई है, इसलिए उसे ह्युआनबो मास्टर को झुक कर रिस्पेक्ट कर लेनी चाहिए। फिर वो झुक कर रिस्पेक्ट करता है। फिर बबाता लुओ फैंग से पूछती है, क्या तुम मेरे मास्टर को अपनी टीचर के रूप में एक्सेप्ट करोगे और फ्यूचर में तुम मेटेरॉइड स्टार के मास्टर भी बन सकते हो? इस बारे में लुओ फैंग सोच ही रहा था। तभी बबाता गुस्से से उसे अपने टेल से उठाकर कहती है, लुओ फैंग, ये तुम्हारे लिए काफ़ी ग्रेट अपॉर्चुनिटी है। फिर वो लुओ फैंग को अपने मास्टर की डेड बॉडी के पास ले जाती है और बताती है कि इस वास्ट यूनिवर्स में उसके मास्टर 60 मिलियन ईयर से भी ज़्यादा दिन तक जीवित रहे थे और उसके मास्टर एक रियल पीयरलेस पावर हाउस थे और मैं तुम्हें उनके सभी सीक्रेट्स और नॉलेज को सिखा सकती हूँ। जबकि लुओ फैंग अभी भी हैरान था कि उसके मास्टर 60 मिलियन ईयर से भी ज़्यादा दिन तक जीवित रहे। उसे यकीन ही नहीं हो रहा था कि ये कैसे पॉसिबल है। फिर वो बबाता से कहता है, I am sorry, मुझे यूनिवर्स स्ट्रेंथ मेज़रमेंट के बारे में कोई भी आइडिया नहीं है। बबाता काफ़ी गुस्से से कहती है, तुम्हारे लैंग्वेज में तुम एक कुएँ के नीचे बैठे हो और आसमान देख रहे हो। मतलब कि वो साफ़ कहना चाहती है कि लुओ फैंग कुएँ के नीचे बैठकर इतने विशाल आसमान को एक्सप्लोर करने की सोच रहा है। फिर वो लुओ फैंग को नीचे छोड़ देती है और कहती है, आज मैं तुम्हें यूनिवर्स के वास्टनेस के बारे में बताऊँगी। इधर लुओ फैंग सोचता है, मेटेरॉइड स्टार पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो गया और ऐसा लगता है कि बबाता मेटेरॉइड स्टार के मास्टर को लेकर काफ़ी ज़्यादा परेशान है। बाय the way, मुझे इसके बारे में और भी ज़्यादा जानना होगा, इसलिए वो बबाता से कहता है कि वो यूनिवर्स के वास्टनेस के बारे में जानने के लिए तैयार है। ये सुनकर बबाता भी खुश हो जाती है। फिर वो एक क्यूब पे बैठकर लुओ फैंग को यूनिवर्स के वास्टनेस के बारे में बताती है कि इस यूनिवर्स में काउंटलेस लाइफ मौजूद है और जिस गैलेक्सी में तुम्हारा अर्थ मौजूद है उसमें दो लाख दस हज़ार से भी ज़्यादा प्लैनेट्स हैं, लेकिन वो लोग अर्थ के ह्यूमन जैसा नहीं है। अर्थ बस एक ह्यूमन रेस का एक ब्रांच है और इस यूनिवर्स में काफ़ी अलग अलग ब्रांचेस हैं। लुओ फैंग कहता है, ऐसा लगता है कि इस यूनिवर्स में ह्यूमन रेसेस की ब्रांच काफ़ी ज़्यादा बड़ी है, क्योंकि उसने स्पेसशिप में फोर डेड बॉडी को देखा था जो कि बिल्कुल ह्यूमन जैसा ही लग रहे थे।
मतलब कि वो भी ह्यूमन रेस ब्रांच से बिलोंग करते हैं। बबाता बताती है, इस यूनिवर्स के प्लेनेट और गैलेक्सीज आपस में लिंक नहीं है। मिल्की वे गैलेक्सी के साथ और सात गैलेक्सीज मिलकर सिल्वर ब्लू एम्पायर बनाते हैं। ये सुनकर लुओ फेंग भी हैरान होता है कि सिल्वर ब्लू एम्पायर में टोटल एट गैलेक्सीज हैं और केवल एक गैलेक्सी में टेन बिलियन से भी ज़्यादा प्लैनेट्स होते हैं। लुओ फेंग के लिए इमेजिन करना भी काफ़ी मुश्किल था कि इतनी वास्ट एम्पायर कैसे चल रही है। बबाता कहती है, सिल्वर ब्लू एम्पायर तुमसे काफ़ी ज़्यादा सिविलाइज्ड है और मुझे ऐसा लगता है कि अगर वो लोग अर्थ पे कोई सिग्नल भेजेंगे ताकि वो अर्थ से कांटेक्ट कर सके तो भी अर्थ के सिविलाइजेशन उसे डिटेक्ट नहीं कर पाएँगे, क्योंकि यहाँ की सिविलाइजेशन इतनी एडवांस नहीं है और तुम्हारा galaxy black dragon mountain empire के अंदर भी आता है और एक मीडियम साइज़ सिविलाइजेशन करीब सिक्स थाउज़ेंड गैलेक्सीज को कंट्रोल कर सकता है। ये सब जानकर लुओ फैंग काफ़ी ज़्यादा हैरान होता है, क्योंकि अर्थ के सिविलाइजेशन सिल्वर ब्लू एम्पायर के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा वीक है और ब्लैक ड्रैगन एम्पायर के मुकाबले अर्थ के सिविलाइजेशन सिर्फ़ पाँच परसेंट पे ही है। फिर लुओ फैंग बबाता से यूनिवर्स के एडवांस सिविलाइजेशन के बारे में पूछता है। बबाता बताती है कि यान्यू यूनिवर्स किंगडम जो कि पूरे ब्लैक ड्रैगन माउंटेन एम्पायर पर रूल करती है और उसके टेरिटरी के अंदर हंड्रेड मिलियन गैलेक्सीज आती है और इसे ही क्यान्यू कॉस्मिक कंट्री कहते हैं और ये ह्यूमन रेसेस में सबसे हाईएस्ट रियल्म पे है। फिर लुओ फैंग सब चीज़ को शॉर्ट में रिकैप करता है। सबसे पहले आती है सिल्वर ब्लू एम्पायर, उसके बाद ब्लैक ड्रैगन माउंटेन एम्पायर, फिर क्यान्यू यूनिवर्स कंट्री। अब लुओ फेंग को समझ आता है कि ये यूनिवर्स उसके इमेजिनेशन से काफ़ी ज़्यादा वास्ट है। क्या उसे अपने लाइफ टाइम में ये सब देखने का मौका मिलेगा? फिर बबाता कहती है, मेरे मास्टर इन सबसे भी हाईएस्ट रियल्म पे थे और इनके सामने सिल्वर ब्लू एम्पायर और प्राइमरी सिविलाइजेशन एक चींटी के समान है। लुओ फेंग कहता है, प्लेनेट के कंपैरिजन में सिल्वर ब्लू एम्पायर ये सभी काफ़ी ज़्यादा पावरफुल हैं और मुझे नहीं पता कि मास्टर ह्युआनबो की स्ट्रेंथ कैसी थी। बबाता कहती है तो तुम मेरे मास्टर की स्ट्रेंथ को जानना चाहते हो, लेकिन उससे पहले तुम्हें वॉरियर रैंक के बारे में जानना होगा और आप सबको भी आगे की स्टोरी समझने के लिए कल्टीवेशन रैंक को जानना ज़रूरी है, इसलिए आप हमारे कल्टीवेशन रैंक वाली वीडियो देख सकते हैं। लिंक आई बटन और डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। फिर बबाता लुओ फेंग से पूछती है तो तुम वॉरियर रैंक के बारे में कितना जानते हो? लुओ फेंग कहता है, जहाँ तक मुझे याद है, जूनियर वॉरियर से high god of war level तक ये सारे डिसाइपल्स हैं और सबसे टॉप में स्टार रेटिंग है, जैसे कि स्टेलर क्लास, उसके बाद कॉस्मिक लेवल। ये सुनकर बबाता कहती है, ये तो कुछ भी नहीं है। फिर वो बताती है, कॉस्मिक लेवल के ऊपर डोमेन मास्टर हैं और उसके ऊपर रियल्म लॉर्ड हैं और मेरे मास्टर रियल्म लॉर्ड से भी ऊपर हैं। ये सब सुनकर लुओ फेंग शौक होता है कि उसे इन लेवल्स के बारे में कुछ भी नहीं पता है।
For more updates, subscribe to our channel, click the show links and enjoy watching the videos.